आपके लिए मन्त अपर आपकी राशी और कहूंगा कि आपकी राशी जापकी लगन के उपर से के तु संचार है के तु और साथी साथ आपके उपर है सारसथी का प्रभाव तो यह जो दोनों जीजें आपको दिखा रहे हैं कि एक मांसिक तनाव कहीं ना कहीं बना रहेगा जातों बहुत ज्यादा स्ट्रेस है काम की स्ट्रेस है बहुत सब्सक्राइब है कुछ ना कुछ ऐसा है जो आपके समसे बाहर है जिसकी वैसे मांसिक प्रिशानी आपको बहुत जादा हो रहे हैं इससे आपको इस महिने में खास तर बदरना होगा साथ जार में यह कहूंगा कि आपके धन की हालत जो है इस समय क्योंकि आपका शनी जो है ट्वेल्थ हौस में चला गया है वो धनक में पाःस ぇ डार तर द तर भी आपकी और देख रहे हैं और की amis में कुछ दे दीजिए अपको जहांपर किसी को पैशे करने हैं तो बहुत समझे होंगे आप वो अपने खर्चों को भी बहुत तरह सही त्रीके से उनको एपने पैसे को उट्टलाइज करना चाहिए जिससे आपके लिए एक अच्छा महीना साबित हो पाए अदमने था कहीं ना कहीं आप ऐसी सिथी में आ जाएंगे कि कर्चे बढ़ेंगे तो आपको कोई ना कोई पैसे बौरू करने पड़ सकते हैं तो इस चीज़ का आपने सावधां देना वही रिष्टेनातों में कुछ प्राक्रम की बात करूं मैं तो निच्चे तोर पर आपका प्राक्रम जो है वो दिखा रहा है कि आप फुल अफ एनरजी हैं आप भाग दोर करने में आप कोई कमी नहीं रख रहे हैं और उससे आप अधिक से अधिक लाब बनाने की कोशिश भी करेंगे और यह अच्छी ब घर के मेंबर इंसे बात कर लेते हैं अपने बेहनबाईयां कोई अच्छी मश्वरा मिल जाएगा तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं आप कोई गलत सोच बिचार करके बैठे आपको खुद के उपर फ्रोसा रखना है उसी में आपका लाब ज्यादा बना हुआ है मैं यह नह इस विलाजशा में इस कम्म्यूनिकेशन को आपको जूज करना होगा वहीं अगर आपके सुकसान की बात करूं यहां पर है आपके एड़ी जाशे और शुक्र जो है वहां पर आकर बैठ गया है शुक्र का काम ही होता है सुक देना शुक्र जब अच्छी सिती में हो तो सुक को चीन कर ले जाता है तो यहां पी बैठा हुआ शुक्र का जो शुक्र है वह वीनिस जो है फोर्थ हॉस में और उसका लॉट क्वेल्थ हुस में चला गया तो ऐसा ही लग रहा है कि शुक्र जो है सुक पाने की विलाशा में बहुत एफट बना रहा है बहुत खर्चे करना कहीं न कहीं बे माइने होगा आपके पास सुक के साधन पहले से ही प्रयापक मात्रा में है थोड़ा बहुत अगर उसमें आपको अमेंडमेंट करना है ठीक है लेकिन अगर आप किसी दूसरे को देखकर और उसकी बिल्कुल कॉपी करने की कोशिकर रहें तो मैं कहा रह चले तो निच्चे तौर पर उनके साथ अच्छे समंदों को बनाए रखें तो अच्छा होगा हाँ चीज अच्छी हो सकती है घर और प्रपटी खास तौर पर गाड़ी के उपर जो है मुझे रखता है कि कुछ आपकी expenditure हो सकता है अगर आप कुछ ऐसा प्लैन कर रहें तो संतान भाब की अगर बात करूं तो निच्चे तौर पर कुछ लेट डाउन आपको मिलेगा संतान कुछ इस तरह से कर रही है कि जिसमें आपको कुछ डाउट हो रहा है लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप को पता है कि आपने जीवन में अच्छा किया है तो संतान भी तो आपको उनके उबर भरोसा करना चाहिए थोड़ा सा भरोसा बना के रखें तो निच्चे तोरके संतान और संतान से जुड़ी की चीज़े जो है वो अच्छी होगी प्रेम समंदों में इस समय कुछ मुश्किलात आ सकती है आपको लग सकता है कि कोई आपको आपको आप आपको योग है साथी साथ किसील के साथ बच्चे का जनम हो सकता है और संतान पौकि किस तरह खुए के कोई मेडिकल साहिता लेने पर सकती है तो उसमें कोई भुराई भी नहीं है अगर मेडिकल सवाज़ता से भी आप अपने एम में कामजाब हो जाते हैं आपको आप कंसीव कर लेते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है तो आगे बढ़े और इसका पुरा लाव जो है आप लेके जाने हैं अगर वैं सिक्स में बैठा हुआ मर्करी इस समय अपने रिजल्ट देने में सक्षम नहीं है आप जैसे आप सोचते हैं कि मुझे प्रमोशन मिल जाए प्रमोशन की बात चलिए लेकिन वह बात कहां कुम हो गई आप सोचते हैं कि नहीं मुझे मिल जानी चाहिए वह कुछ ना कुछ जी होग लेकिन वो तारीक चेंज हो गई आपको जाना था कहीं तारीक चेंज हो गई जो है कॉंस्टेंट एक चेंज ऑफ मोड दिखाई दे रहा है तो सिक्स हाउस की कंडिशन कहीं कमजोर है वहीं आपको अपनी जो सीजनल जो प्राब्लम होती हैं खास करके अस्तमा टाइप जैस सजीवन वहां पे है राहू और राहू इस समय जो है एक मैलेफिक सिथी के साथ साथ एक पॉजिटिब आसपेक्ट भी बनाए हुए हैं तो ऐसा लगता है कि अप एंड डाउन आप एंड डाउन कुछ ना कुछ मैरीज में बना रहेगा बस आपको ध्यान देना होगा कि बुरे जो वर्ड हैं वो सुनने को मिल सकते हैं तो मैं यही कहूंगा कि कोई भी ऐसी डिवेट ऐसी बात जो है वो शुरू ना करें डिसकुशन ना करें जिसमें बाद में वो बात आगूमेंट मिठ ली जाए तो थोड़ा सा आपको खुद ही इस बात के बारे में अवेर होगा जे समय रिष्टे में आगे बढ़ने का नया रिष्टा शुरू करने के लिए बिल्कुल सही नहीं है तो सावधानी पूरवक चीजों को करें लेकिन साथ ही साथ अगर इस समय में जे लेटर के साथ आपका कोई समंद बन जाता है ऐसे लोग आपको हेल्प करते हैं त तो ऐसा लगता है जैसे मैंने पहले करते चोटे बहनवाई सिवलिंग ये लोग और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ और लोग भी कहीं न कहीं आप से जैलिस हैं क्यों क्यों कि शनी महराज की सारसती है लेकि शनी आपके लिए फेवरिबल होके बैटे हैं जो जुरूर बात ह है कि हrचे बर चलके लोग जैलिस हूजाते के यह कैसे कर रहा है जैसे कैसे ऐसा सब कुछ लेके आती आपके इन्हें हां तो आपका पार्टनर आपके भागे को निर्धारत करने में इस समय आपका काम दे रहा है, तो पतनी साथी, लिविंग रिलेशन्शिप में हैं जा कैसे भी हैं, उनके माध्यम से आपके जीवन में नया परिवर्तन आ सकता है, नई अपरोच आ सकती है, तो उसको आपको लाई रखना है, इसीच का आपने ध्यान देना होगा, भागे आपका प्रबल दिखाई दे रहा है, अच्छा दिखाई दे रहा है, तो कुल मलाकिक अच्छी सिती, कही न कहीं मैं आपकी कुल्णी में देख पा रहा हूँ, वहीं अगर मैं बात करूं, तो ये मैं कह सकता आपके अगले दिन ही नए महिने की शिरुवात हो रही है, तो यहां चंद्रमा एक पूरी लाइट के साजाने के भागे की पूरी लाइट आपको मिली हुई है, अब आपने इसका पूरा प्रियोग जो है अपने लिए करना है, अगर मैं आपके प्रफेशन की बात करूं, तो जुपिटर आपके हाउस अप प्रफेशन में बैठे हुए हैं, और सन जो है, मरकरी और सन दोनों ही ग्रह जुपिटर के घर में बैठे थे एक अच्छा कम्यूनिकेशन वहां पे दिखाई दे रहा है, तो काम काज के हालात आपके ठीक रहने वाले हैं, नई प्रमोशन तरक्की जिसकी आप उमीद करें उसमें थोड़ी डिले है, लेकिन जी हाँ, आप ही फर्स्ट चोईस रहेंगे, ऐसी साथ में उमीद है, तो कुल मिलाके आप अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस से हैं, आप मीडिया से जुड़े किसी काम में हैं, आप लॉसे प्रमोशन के वो साथ में दिखाई दे रहें, अगर मैं आपके लाब की बात करूं, तो लाब इससान का जो मालिक है, वो मंगल, वो 12 था उसमें, वो दिखा रहा है कि लाब तो होगा, लेकिन लाब को आप खर्चों में तबदील करेंगे, तो जैसे मैंने का गाड़ी खरी सावधानी के साथ आपने अपनी फानेशल सरक्मसार को बैलेंस करके आगे बढ़ना है, तो मैं यह कहूंगा कि यह पूरा महिना जो है, वो आपके फानांस के घुम रहा है और आपके प्रती लोगों के नजरिये के प्रती घुम रहा है, अगर आप इन चीजों को खुद को बैलेंस बना लेंगे, तो निच्चे तोर पर आपका एक अच्छा महिना जो है, मैं जैसी मीद करता हूँ, वीडियो में दीगे जानकारी, आपको पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करना जरूर करें, नहीं ना भूले, वीडियो को लाइक करें और साथ साथ चैनल को स झाल